नोबेल पुरस्कार 2023 वर्ष 2023 के नोबेल पुरस्कारों की घोषणा 2 से 9 अक्टूबर 2023 के दौरान की गई। ये पुरस्कार शांति, साहित्य, शरीर क्रिया विज्ञान या चिकित्सा, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान तथा अर्थशास्त्र के क्षेत्र में विशिष्ट योगदान के लिए प्रतिवर्ष दिए जाते हैं। अर्थशास्त्र के क्षेत्र का पुरस्कार मूलतः नोबेल पुरस्कारों में शामिल नहीं था। इसकी स्थापना स्वीडन के केंद्रीय बैंक द्वारा बाद में उन्नीस सौ अड़सठ में की गई थी तथा नोबेल तुल्य इस पुरस्कार को अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में स्वेरिक्स रिक्स बैंक पुरस्कार नाम से जाना जाता है। नोबेल पुरस्कारों में भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान व अर्थशास्त्र के क्षेत्र के पुरस्कार हेतु विजेता का चयन जहां स्टॉकहोम स्थित Royal Swedish Academy of Sciences द्वारा किया जाता है, वहीं साहित्य के क्षेत्र के पुरस्कार हेतु नोबेल स्वीडिश एकेडमी द्वारा, चिकित्सा विज्ञान के पुरस्कार हेतु कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट की नोबेल असेंबली द्वारा तथा शांति के पुरस्कार हेतु ओस्लो स्थित नॉर्वे की नोबेल कमेटी द्वारा विजेता का चयन किया जाता है। इन पुरस्कारों में चिकित्सा विज्ञान, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान, साहित्य व अर्थशास्त्र के क्षेत्र के पुरस्कारों का वितरण 10 दिसंबर को अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि पर स्वीडन में स्टॉकहोम में किया गया, जबकि नोबेल शांति पुरस्कार 10 दिसंबर को ही नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में दिया जाता है। इन पुरस्कारों के तहत इस वर्ष देय पुरस्कार राशि 10-10 मिलियन स्वीडिश क्रोनर या आठ दशमलव आठ एक लाख अमरीकी डॉलर लगभग सात करोड़ पच्चीस लाख रुपए से बढ़ाकर ग्यारह ग्यारह मिलियन स्वीडिश क्रोनर या नौ दशमलव आठ छह लाख अमरीकी डॉलर या आठ करोड़ एक लाख रुपए कर दी गई है। इस वर्ष के ये पुरस्कार निम्नलिखित को दिए गए हैं। चिकित्सा चिकित्सा अथवा फिजियोलॉजी के क्षेत्र का वर्ष 2023 का नोबेल पुरस्कार ड्रू हंगरी मूल की अमरीकी बायोकेमिस्ट प्रोफेसर कैटालिन कारिको व अमरीकी चिकित्सक व इम्यूनोलॉजिस्ट ड्रू वीजमैन को संयुक्त रूप से प्रदान करने की घोषणा कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट स्थित नोबेल असेंबली ने 2 अक्टूबर 2023 को की है। इन्हें ये पुरस्कार न्यूक्लियोसाइड बेस मॉडिफिकेशंस के संबंध में इनके शोध, जिससे कोविड 19 के लिए प्रभावी एमआरएनए वैक्सीन बनाने में मदद मिली, के लिए दिया गया है। दोनों पुरस्कृत वैज्ञानिक अमेरिका स्थित पेंसिल्वेनिया यूनिवर्सिटी से संबद्ध हैं। कैटालिन कारिको चिकित्सा के क्षेत्र का नोबेल जीतने वाली तेरहवीं महिला हैं। कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट की विज्ञप्ति के अनुसार पुरस्कार की राशि 11 मिलियन स्वीडिश क्रोनर दोनों पुरस्कृत वैज्ञानिकों में समान रूप से विभाजित की जाएगी।
चिकित्सा के क्षेत्र के नोबेल पुरस्कार के संबंध में महत्वपूर्ण तथ्य। 1901 से लेकर अब तक चिकित्सा के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार 114 बार कुल 227 वैज्ञानिकों, चिकित्सा वैज्ञानिकों, चिकित्सकों को दिया जा चुका है। नौ बार 1915, 16, 17, 18, 1921, 25, 1940, 41 व 1942 में ये पुरस्कार किसी को भी नहीं दिया गया। ये पुरस्कार 40 बार किसी वैज्ञानिक या चिकित्सक को एकल रूप से प्रदान किया गया, जबकि 35 बार ये दो दो लोगों को संयुक्त रूप से तथा उनचालीस बार ये तीन तीन लोगों को संयुक्त रूप से प्रदान किया गया। जर्मनी के एमिल एडोल्फ वॉन बेहरिंग को चिकित्सा के क्षेत्र का पहला पुरस्कार 1901 में प्रदान किया गया था। चिकित्सा के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार पाने वाले सबसे कम उम्र के वैज्ञानिक कनाडा के फ्रेडरिक ग्रांट बैटिंग थे। 1923 में उन्हें जब ये पुरस्कार दिया गया था, उस समय उनकी आयु 32 वर्ष थी। ये पुरस्कार पाने वाले सबसे उम्र दराज वैज्ञानिक अमेरिका के पीटोन राउस थे। 1966 में सतासी वर्ष की आयु में दो अन्य वैज्ञानिकों के साथ उन्हें ये पुरस्कार दिया गया था। चिकित्सा के क्षेत्र के नोबेल पुरस्कार से अब तक कुल तेरह महिलाओं को सम्मानित किया जा चुका है। उन्नीस में अमेरिका की गेटी कोरी ये पुरस्कार पाने वाली पहली महिला थीं। उन्हें ये पुरस्कार उनके पति कार्ल कोरी व एक अन्य के साथ संयुक्त रूप से मिला था। अमेरिका के आर्थर कोर्नबर्ग को उन्नीस सौ उनसठ में चिकित्सा के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार मिला था। बाद में 2006 में उनके पुत्र रोजर कोर्नबर्ग को रसायन विज्ञान के क्षेत्र का नोबेल प्राप्त हुआ था। इसी प्रकार 1973 में चिकित्सा के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार पाने वाले नीदरलैंड्स के निकोलस टिम्बर्जेन के भाई जॉन टिम्बर्जेन को उन्नीस सौ उनहत्तर में अर्थशास्त्र के क्षेत्र का पुरस्कार प्राप्त हो चुका था। वर्ष 2022 का ये पुरस्कार पाने वाले स्वेंते पाबो के पिता सुने बर्ग स्ट्रॉज्म को भी चिकित्सा के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार 1982 में प्राप्त हो चुका था। भौतिक विज्ञान। भौतिक विज्ञान के क्षेत्र का इस वर्ष का नोबेल पुरस्कार तीन वैज्ञानिकों, अमेरिका के पियरे एगोस्टिनी, जर्मनी के फेरेंक क्रॉस तथा स्वीडन के एनी एल हुइलियर को संयुक्त रूप से प्रदान करने की घोषणा Royal Swedish Academy of Sciences Stockholm ने 3 अक्टूबर 2023 को की।
एकेडमी की विज्ञप्ति के अनुसार इन्हें ये पुरस्कार अणुओं एवं परमाणुओं में इलेक्ट्रॉन्स के संबंध में इनके अध्ययन एवं शोध के लिए दिया गया है। विज्ञप्ति के अनुसार इनके शोध ने extremely short pulses of light के सृजन का प्रदर्शन किया है, जिसका इस्तेमाल इलेक्ट्रॉन्स को गति एवं ऊर्जा परिवर्तन के लिए किया जा सकता है। इलेक्ट्रॉन्स का तीव्र गति को पकड़ना जहाँ पहले असंभव माना जाता था, वहीं इन तीनों की खोज से अब ये संभव हो पाया है। पुरस्कृत वैज्ञानिकों में पियरे एगोस्टिनी अमेरिका में ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी कोलंबस से जहाँ संबद्ध हैं, फेरेंक क्रॉस जर्मनी के Max Planck Institute of Quantum Optics से तथा Anne L L'Huillier Lund University Sweden से संबद्ध हैं। नोबेल पुरस्कार की पूरी राशि तीनों वैज्ञानिकों को समान रूप से वितरित की जाएगी। पृष्ठ संख्या 28। भौतिक विज्ञान के नोबेल पुरस्कार के संबंध में महत्वपूर्ण तथ्य। 1901 से लेकर अब तक भौतिक विज्ञान के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार 117 बार कुल 225 वैज्ञानिकों को दिया जा चुका है। अमेरिका को जॉन बार्डिन को ये पुरस्कार दो बार 1956 व 1972 में प्रदान किया गया। जॉन बार्डिन ऐसे एकमात्र वैज्ञानिक हैं जिन्हें भौतिक विज्ञान का नोबेल पुरस्कार दो बार प्राप्त हुआ है। छह बार 1916, 1931, 1934, 1940, 1941 व 1942 में ये पुरस्कार किसी को भी नहीं दिया गया। ये पुरस्कार सैंतालीस बार किसी एक ही वैज्ञानिक को एकल रूप में प्रदान किया गया। एक वैज्ञानिक जॉन बार्डिन को ये पुरस्कार दो बार दिए जाने के कारण ऐसे वैज्ञानिकों की संख्या छियालीस ही है, जबकि बत्तीस बार ये दो दो लोगों को संयुक्त रूप से तथा अड़तीस बार ये तीन तीन लोगों को संयुक्त रूप से प्रदान किया गया। भौतिक विज्ञान के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार पाने वाले सबसे कम उम्र के वैज्ञानिक ब्रिटेन के विलियम लॉरेंस ब्रैग थे। 1915 में उन्हें जब ये पुरस्कार उनके पिता विलियम हेनरी ब्रैग के साथ संयुक्त रूप से दिया गया था, उस समय उनकी आयु 25 वर्ष थी। ये पुरस्कार पाने वाले सबसे उम्रदराज वैज्ञानिक अमेरिका के आर्थर आश्किन थे। 2018 में छियानवे वर्ष की आयु में उन्हें यह पुरस्कार दिया गया था। भौतिक विज्ञान के क्षेत्र के नोबेल पुरस्कार से अब तक कुल चार महिलाओं को सम्मानित किया गया है। 1903 में फ्रांस की मैरी क्यूरी ये पुरस्कार पाने वाली पहली महिला थीं। मैरी क्यूरी को बाद में 1911 में रसायन विज्ञान के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार भी मिला।
पिता पुत्र की चार जोड़ियाँ ऐसी हैं जिन्हें भौतिक विज्ञान के क्षेत्र के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इनमें विलियम ब्रैग व लॉरेंस ब्रैग की पिता पुत्र की जोड़ी 1915 में एक साथ दोनों को संयुक्त रूप से ये पुरस्कार के अतिरिक्त नील्स बोर 1922 को पुरस्कार व ए एन बोर 1975, मान्य सीक बैन 1924 व काई एम सीक बैन 1981 तथा जे जे थॉम्सन 1906 व जॉर्ज थॉम्सन 1937 की जोड़ी शामिल है। रसायन विज्ञान। रसायन विज्ञान के क्षेत्र का वर्ष 2023 का नोबेल पुरस्कार की घोषणा Royal Swedish Academy of Sciences Sweden ने 4 अक्टूबर 2023 को की। ये पुरस्कार भी अमेरिका के तीन वैज्ञानिकों को संयुक्त रूप से दिया गया है। इसमें Massachusetts Institute of Technology, Cambridge के Moungi G Bawendi, Columbia University New York के लुइस ई ब्रूस तथा Nano Crystals Technology Inc New York के एलेक्सी आई एकिमोव शामिल हैं। स्वीडिश एकेडमी विज्ञप्ति के अनुसार इन्हें ये पुरस्कार क्वांटम डॉट्स की खोज एवं उनके सिंथेसिस के लिए दिया गया है। विज्ञप्ति के अनुसार नैनो टेक्नोलॉजी के ये स्मॉलेस्ट कंपोनेंट वर्तमान में टेलीविज़न व एलईडी लैंपों से रोशनी का प्रसार करते हैं। पुरस्कृत वैज्ञानिकों ने इतने छोटे कण बनाने में सफलता प्राप्त की है कि उनके गुण क्वांटम घटना से निर्धारित होते हैं। ये कण, जिन्हें क्वांटम डॉट्स कहा जाता है, अब नैनो टेक्नोलॉजी में बहुत महत्व रखते हैं। पुरस्कार राशि 11 मिलियन स्वीडिश क्रोनर का तीनों वैज्ञानिकों में समान रूप से वितरण किया जाएगा। रसायन विज्ञान के नोबेल पुरस्कार के संबंध में महत्वपूर्ण तथ्य। 1901 से लेकर अब तक रसायन विज्ञान के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार 115 बार कुल एक सौ चौरानवे वैज्ञानिकों को दिया जा चुका है। इनमें ब्रिटेन के फ्रेडरिक सानगेर की दो बार उन्नीस सौ अट्ठावन व 1980 में व बैरी शार्पलेस को भी दो बार 2001 व 2022 में ये पुरस्कार मिलने के कारण पुरस्कार पाने वाले वैज्ञानिकों की संख्या एक सौ बयानवे ही है। आठ बार 1916, 1917, 1919, 1924, 1933, 1940, 1941 व 1942 में ये पुरस्कार किसी को भी नहीं दिया गया। ये पुरस्कार तिरसठ बार किसी एक ही वैज्ञानिक को अकेले ही प्रदान किया गया, जबकि 25 बार ये दो दो लोगों को संयुक्त रूप से तथा 27 बार ये तीन तीन लोगों को संयुक्त रूप से प्रदान किया गया। नीदरलैंड्स के जैकोबस एच बी हॉफ को रसायन विज्ञान के क्षेत्र का पहला पुरस्कार 1901 में प्रदान किया गया था।
रसायन विज्ञान के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार पाने वाले सबसे कम उम्र के वैज्ञानिक फ्रांस के फ्रेडरिक जूलियट क्यूरी थे। 1935 में उनकी पत्नी आयरन जूलियट क्यूरी के साथ संयुक्त रूप से उन्हें जब ये पुरस्कार दिया गया था, उस समय उनकी आयु 35 वर्ष थी। ये पुरस्कार पाने वाले सबसे उम्र दराज वैज्ञानिक अमेरिका के जॉन बी गुडएनफ थे। 2019 में सतानबे वर्ष की आयु में उन्हें ये पुरस्कार दिया गया था। वो कोई भी नोबेल पुरस्कार पाने वाले सबसे अधिक उम्र के व्यक्ति हैं। रसायन विज्ञान के क्षेत्र के नोबेल पुरस्कार से अब तक कुल आठ महिलाओं को सम्मानित किया जा चुका है। 1911 में फ्रांस की मैरी क्यूरी ये पुरस्कार पाने वाली पहली महिला थीं। मैरी क्यूरी को 1903 में भौतिक विज्ञान का नोबेल पुरस्कार भी अपने पति के साथ साझेदारी में मिला था। बाद में 1935 में उनकी पुत्री आयरन जूलियट क्यूरी को भी 1935 में अपने पति के साथ साझेदारी में रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था। मैरी क्यूरी ही ऐसी एकमात्र वैज्ञानिक हैं जिन्हें 1903 में भौतिक विज्ञान के नोबेल पुरस्कार के साथ साथ 1911 में रसायन विज्ञान के क्षेत्र का भी ये पुरस्कार प्राप्त हुआ था। अमेरिका के लाइनुस पॉलिंग ऐसे एकमात्र वैज्ञानिक हैं जिन्हें रसायन विज्ञान के नोबेल उन्नीस सौ चौवन के साथ साथ शांति का नोबेल भी उन्नीस सौ बासठ में प्राप्त हुआ है। अमेरिका के के बैरी शार्पलेस जिन्हें 2022 का रसायन शास्त्र के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया था, को 2001 में भी ये पुरस्कार मिला था। ब्रिटेन के फ्रेडरिक सेंगर ही एक ऐसे अन्य वैज्ञानिक हैं जिन्हें रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार दो बार उन्नीस सौ अट्ठावन व 1980 में दिया गया था। पृष्ठ संख्या उनतीस। साहित्य। साहित्य के क्षेत्र का वर्ष 2023 का नोबेल पुरस्कार नॉर्वे के साहित्यकार जॉन फॉसे को प्रदान करने की घोषणा स्टॉकहोम स्थित स्वीडिश एकेडमी ने 5 अक्टूबर 2023 को की है। उन्हें ये पुरस्कार उनके अभिनय नाटकों व गद्य के लिए दिया गया है, जो अकथनी की आवाज़ प्रदान करते हैं। For his innovative plays and prose which gives voice to the unsayable. अपनी विशिष्ट लेखन शैली, जिसे प्रायः फॉसे मिनिमलिज्म कहा जाता है, के लिए ख्याति प्राप्त जॉन फॉसे ने अनेक उपन्यास, नाटक, कविताएँ, कहानियाँ, निबंध व बाल साहित्य के सत्तर से अधिक उसके विगत चार दशकों में लिखी हैं। पचास से अधिक भाषाओं में कुछ का अनुवाद भी हुआ है। उनका पहला उपन्यास रॉड स्वार्ट रेड ब्लैक उन्नीस सौ तिरासी में प्रकाशित हुआ था। उनकी हाल ही के वर्षों में प्रकाशित रचनाओं में सेप्टोलोजियन 2022 व कैविटेलिक 2023 शामिल हैं। साहित्य के क्षेत्र के अनेक पुरस्कारों से वो सम्मानित हैं।
साहित्य के नोबेल पुरस्कार के संबंध में महत्वपूर्ण तथ्य। 1901 से 2022 तक साहित्य के क्षेत्र में कुल 116 नोबेल पुरस्कार 120 साहित्यकारों को दिए गए। चार बार 1904, 1917, 1996, 1974 में साहित्य का नोबेल दो दो लोगों को संयुक्त रूप से दिया गया। सात बार 1914, 1918, 1935, 1940, 1941, 1942 और 1943 में साहित्य का नोबेल किसी को भी नहीं दिया गया। वर्ष 2018 में भी ये पुरस्कार किसी को नहीं दिया गया था, किंतु 2018 का ये पुरस्कार 2019 में दिया गया था। साहित्य के नोबेल पुरस्कार पाने वाले सबसे युवा साहित्यकार ब्रिटिश पत्रकार रुडयार्ड किपलिंग थे, जिन्हें इकतालीस वर्ष की आयु में जंगल बुक के लिए ये पुरस्कार वर्ष 1907 में दिया गया। किपलिंग का जन्म 1865 ईस्वी में मुंबई में हुआ था। साहित्य के नोबेल पुरस्कार से सबसे उम्रदराज साहित्यकार ब्रिटेन की डोरिस लेसिंग थीं, जिन्हें 88 वर्ष की आयु में 2007 में ये पुरस्कार दिया गया। साहित्य के नोबेल पुरस्कार से अब तक कुल 17 महिलाओं को सम्मानित किया जा चुका है। स्वीडिश लेखिका सेल्मा लेगरलोफ पहली महिला थीं जिन्हें 1909 में ये पुरस्कार प्रदान किया गया। नोबेल साहित्य पुरस्कार मरणोपरांत केवल एक बार 1931 में एरिक एक्सेल कार्लफेल्ट को प्रदान किया गया था। 1974 से लागू किए गए नियमों के तहत ये पुरस्कार अब मरणोपरांत नहीं दिया जाता। पुरस्कार की घोषणा के उपरांत मृत्यु होने की स्थिति में ये घोषित व्यक्ति के लिए ही दिया जाता है। भारत के बंगला साहित्यकार रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 में साहित्य के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। वे भारत ही नहीं, एशिया के पहले व्यक्ति थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। शांति। महिला अधिकारों व उनकी आज़ादी के लिए संघर्षरत रही ईरान की नरगिस मोहम्मदी को उनके इस अनवरत संघर्ष के लिए वर्ष 2023 का नोबेल शांति पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा ओस्लो स्थित नोबेल कमेटी ने 6 अक्टूबर 2023 को की। अपने इन संघर्षों के लिए विगत 12 वर्षों से जेल में निरुद्ध नरगिस मोहम्मदी को अलग अलग मामलों में तेरह बार गिरफ़्तार किया जा चुका है तथा पाँच मामलों में 31 वर्ष के कारावास की सजाएँ उन्हें सुनाई जा चुकी हैं। उन्हें पहली बार 2011 में गिरफ़्तार किया गया था। उनके संघर्ष को देखते हुए 2009 में अलेक्जेंडर पुरस्कार तथा 2011 में मानवाधिकारों के लिए स्वीडन सरकार का अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार उन्हें दिया गया था। पिछले वर्ष 2022 में रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर्स पुरस्कार भी उन्हें दिया गया था।
उनके द्वारा रचित पुस्तकों में the reforms, the strategies and the tactics तथा वाइट टॉर्चर प्रमुख हैं। इक्यावन वर्षीय नरगिस मोहम्मदी शांति का नोबेल पुरस्कार पाने वाली उन्नीसवीं महिला हैं। वो ईरान की दूसरी महिला हैं जिन्हें नोबेल शांति पुरस्कार दिया जा रहा है। इससे पूर्व ईरान की मानवाधिकार कार्यकर्ता शिरीन एबादी को 2003 में ये पुरस्कार दिया गया था। ईरान की जेल में निरुद्ध नरगिस मोहम्मदी की 10 दिसंबर के पुरस्कार समारोह में भाग लेने के लिए रिहाई का आग्रह जहां नोबेल समिति ने किया है, वहीं ईरान के विदेश मंत्रालय ने पुरस्कार के लिए उनके चयन की आलोचना करते हुए कहा है कि नोबेल समिति ने ऐसी महिला को पुरस्कृत करने की घोषणा की है, जिन्हें कानून तोड़ने तथा आपराधिक गतिविधियों के लिए कई बार दोषी ठहराया जा चुका है। उल्लेखनीय है कि नोबेल पुरस्कार के 122 वर्षों के इतिहास में ये पांचवां अवसर है जब नोबेल शांति पुरस्कार किसी ऐसे व्यक्ति को दिया गया है जो जेल में निरुद्ध है या अपने ही घर में नजरबंद है। नोबेल शांति पुरस्कार के संबंध में महत्वपूर्ण तथ्य। वर्ष 1901 से शुरू हुआ नोबेल शांति पुरस्कार अब तक कुल 104 बार दिया गया है। 111 व्यक्तियों व 30 संस्थाओं को यह पुरस्कार अब तक दिया गया है। किसी को भी उपयुक्त न पाए जाने के कारण 19 बार ये पुरस्कार किसी को भी नहीं दिया गया है। ये पुरस्कार 70 बार किसी व्यक्ति या संस्था को एकल रूप से प्रदान किया गया, जबकि 31 बार ये दो दो लोगों को संयुक्त रूप से दो बार तथा तीन तीन लोगों को एक बार 2022 में ये एक व्यक्ति व दो संस्थाओं को संयुक्त रूप से प्रदान किया गया है। पाकिस्तान की मलाला यूसुफ जई, जिन्हें 2014 में नोबेल शांति पुरस्कार संयुक्त रूप से मिला था, ये पुरस्कार पाने वाली सबसे कम उम्र की विजेता हैं। 2014 में उन्हें जब ये पुरस्कार दिया गया था, उस समय उनकी उम्र केवल 17 वर्ष थी। सबसे अधिक सतासी वर्ष की उम्र में नोबेल शांति पुरस्कार प्राप्त करने वाले पोलैंड के जोसेफ रोटबेल्ट थे, जिन्हें उन्नीस में ये पुरस्कार प्राप्त हुआ था। शांति के क्षेत्र का पहला नोबेल पुरस्कार स्विट्जरलैंड के सामाजिक कार्यकर्ता हेनरी दुनांत को 1901 में मिला था। International committee of the Red Cross ने सर्वाधिक तीन बार ये पुरस्कार प्राप्त किया है। नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित की जाने वाली पहली महिला ऑस्ट्रेलिया की बर्था वान शटनर थीं। उन्हें 1905 में ये पुरस्कार दिया गया था। कुल मिलाकर 19 महिलाओं को नोबेल शांति पुरस्कार अब तक दिया जा चुका है।
पृष्ठ संख्या तीस। हाल ही के वर्षों में नोबेल शांति पुरस्कार विजेता। वर्ष 2023 नरगिस मोहम्मदी महिला अधिकारों के लिए संघर्षरत रही ईरान की जेल में निरुद्ध महिला। वर्ष 2022 एलेस बियालियात्स्की बेलारूस तथा रूसी मानवाधिकार संगठन मेमोरियल व centre for civil liberties Ukraine. वर्ष 2021 मारिया रेसा फिलीपींस व दमित्री मुरातोव रूस। वर्ष 2020 विश्व खाद्य कार्यक्रम। वर्ष 2019 अबीय अहमद अली इथियोपिया के प्रधानमंत्री। वर्ष 2018 डॉक्टर डेनिस मुकदेज कांगो व नादिया मुराद इराक। वर्ष 2017 ICAN ICAN International Campaign to Abolish Nuclear Weapons. वर्ष 2016 जुआन मैनुअल सेंटोस कोलंबिया के राष्ट्रपति। वर्ष 2015 ट्यूनीशियन नेशनल डायलॉग क्वार्टेट। वर्ष 2014 कैलाश सत्यार्थी भारत व मलाला यूसुफजई पाकिस्तान। वर्ष 2013 Organisation for the Prohibition of Chemical Weapons. वर्ष 2012 यूरोपीय संघ। वर्ष 2011 लाइबेरिया की राष्ट्रपति एलन जॉनसन सरलीफ, लाइबेरिया की ही लीमाह जीबोई व यमन की क्रांतिकारी महिला लवक्कुल करमान। वर्ष 2010 चीन के असंतुष्ट नेता लियू शियाओबो। वर्ष 2009 अमरीकी तत्कालीन राष्ट्रपति बराक ओबामा। वर्ष 2008 फिनलैंड के पूर्व राष्ट्रपति मार्ती अहतिसारी। वर्ष 2007 जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल व अमेरिका के पूर्व उपराष्ट्रपति अल गोर। वर्ष 2006 बांग्लादेश के ग्रामीण बैंक व इसके संस्थापक अर्थशास्त्री मोहम्मद यूनुस। वर्ष 2005 अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी व इसके तत्कालीन महानिदेशक मोहम्मद अलबरदेई। वर्ष 2004 बंगारी मथाई कीनिया की पर्यावरणवादी। वर्ष 2003 ईरान की मानवाधिकारी अधिवक्ता शिरीन अबादी। वर्ष 2002 अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति जिमी कार्टर। वर्ष 2001 संयुक्त राष्ट्र संघ व इसके तत्कालीन महासचिव कोफी अन्नान। वर्ष 2000 दक्षिण कोरिया के तत्कालीन राष्ट्रपति किम दाए जुंग।
अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र के क्षेत्र के वर्ष 2023 के नोबेल तुल्य पुरस्कार अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में अर्थशास्त्र के क्षेत्र का स्वेरिक्स स्विस बैंक पुरस्कार की घोषणा Royal Swedish Academy of Sciences द्वारा 9 अक्टूबर 2023 को की गई। ये पुरस्कार अमरीकी श्रम अर्थशास्त्री क्लाउडिया गोल्डिन को दिया गया है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में हेनरी ली प्रोफेसर के रूप में कार्यरत 77 वर्षीय क्लाउडिया गोल्डिन को यह पुरस्कार महिलाओं के श्रम बाजार के परिणामों के बारे में हमारी समझ को उन्नत करने के लिए दिया गया है। श्रम बाजार के विगत 200 वर्षों से अधिक के आंकड़े एकत्र कर इस बाजार में महिलाओं के काफी कम प्रतिनिधित्व व पुरुषों की तुलना में उनकी आय के अंतर आदि पर शोध उन्होंने किया है। 2013-14 में अमेरिकन इकोनॉमिक एसोसिएशन की अध्यक्ष रही क्लाउडिया गोल्डिन अनेक पुस्तकों की रचयिता हैं तथा अर्थशास्त्र के क्षेत्र के अनेक पुरस्कारों से पहले ही सम्मानित हैं तथा नोबेल तुल्य पुरस्कार पाने वाली वो तीसरी महिला अर्थशास्त्री हैं। अर्थशास्त्र के क्षेत्र के नोबेल तुल्य पुरस्कार के संबंध में महत्वपूर्ण तथ्य। अर्थशास्त्र के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार अन्य पाँचों नोबेल पुरस्कार से कुछ भिन्न है। इसकी स्थापना अल्फ्रेड नोबेल ने अपनी वसीयत के द्वारा नहीं की थी। अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में ये पुरस्कार बाद में स्वीडन के केंद्रीय बैंक स्वेरिक्स रिक्स बैंक द्वारा उन्नीस सौ अड़सठ में स्थापित किया गया था। इसकी पुरस्कार राशि व चयन प्रक्रिया अन्य पाँचों नोबेल पुरस्कार के समान ही है। इसका वितरण भी अन्य नोबेल पुरस्कारों की तरह प्रतिवर्ष 10 दिसंबर को अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि पर स्वीडन में स्टॉकहोम में किया जाता है। शांति का नोबेल पुरस्कार 10 दिसंबर को ही नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में दिया जाता है। ये पुरस्कार सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनहत्तर में नीदरलैंड्स के जाने टिम्बर्जन तथा नॉर्वे के रेगनर फ्रिश को संयुक्त रूप से प्रदान किया गया था। इस पुरस्कार का औपचारिक नाम the Sveriges Riksbank Prize in Economic Sciences in Memory of Alfred Nobel है। नोबेल मेमोरियल की ये पुरस्कार राशि अन्य नोबेल पुरस्कारों के समान ही रहती है, जो इस वर्ष 2023 में 11 मिलियन स्वीडन क्रोनर है तथा इसका वितरण भी प्रतिवर्ष 10 दिसंबर अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि पर स्टॉकहोम में किया जाता है। इस पुरस्कार हेतु विजेता का चयन भी Royal Swedish Academy of Sciences द्वारा ही किया जाता है।
अर्थशास्त्र के क्षेत्र में उन्नीस सौ उनहत्तर से शुरू हुआ नोबेल तुल्य ये पुरस्कार अब तक 55 बार कुल तिरानवे अर्थशास्त्रियों को दिया जा चुका है। 26 बार ये अकेले ही किसी एक अर्थशास्त्री को 20 बार दो दो अर्थशास्त्रियों को संयुक्त रूप से तथा नौ बार ये तीन तीन अर्थशास्त्रियों को संयुक्त रूप से दिया गया है। सबसे कम उम्र में अर्थशास्त्र के क्षेत्र का नोबेल भारतीय मूल के अमरीकी अर्थशास्त्री अभिजीत बनर्जी की अमरीकी पत्नी ईस्टर डुफ्लो को मिला है। 2019 में उन्हें 46 वर्ष की उम्र में अपने पति अभिजीत बनर्जी के साथ संयुक्त रूप से ये पुरस्कार दिया गया था। वो अर्थशास्त्र के क्षेत्र का नोबेल तुल्य पुरस्कार पाने वाली दूसरी महिला थीं। 2023 में अमेरिका में अर्थशास्त्री क्लाउडिया गोल्डिन ये पुरस्कार पाने वाली तीसरी महिला हैं। 2007 में 90 वर्ष की आयु से ये पुरस्कार पाने वाले लियोनिल हर्विज इस पुरस्कार के सबसे उम्रदराज विजेता रहे हैं। अर्थशास्त्र का नोबेल जीतने वाली पहली महिला अमेरिका की इलिनर ओस्ट्रम थीं। उन्हें 2009 में ये सम्मान अमरीकी अर्थशास्त्री ओलिवर विलियमसन के साथ संयुक्त रूप से दिया गया था। उन्नीस सौ उनहत्तर में नॉर्वे के रैगनर फ्रिश्क के साथ संयुक्त रूप से अर्थशास्त्र के क्षेत्र का ये पहला पुरस्कार पाने वाले नीदरलैंड्स के जाने टिम्बर्जन के भाई निकोलस टिम्बर्जन को बाद में 1973 में चिकित्सा के क्षेत्र का नोबेल दिया गया था। 1974 में अर्थशास्त्र का नोबेल तुल्य पुरस्कार पाने वाले गुन्नार मिर्डल स्वीडन की पत्नी अल्वा मिर्डल को बाद में 1982 में शांति का नोबेल प्राप्त हुआ था। भारतीय मूल के अभिजीत बनर्जी व उनकी पत्नी ईस्टर डुफ्लो अर्थशास्त्र के क्षेत्र का नोबेल तुल्य पुरस्कार पाने वाले पति पत्नी की एकमात्र जोड़ी हैं। इन्हें ये पुरस्कार अमेरिका के माइकल क्रेमर के साथ संयुक्त रूप से 2019 में दिया गया था। भारत के प्रोफेसर अमर्त्य सेन को अर्थशास्त्र के क्षेत्र का ये पुरस्कार उन्नीस सौ अट्ठानवे में दिया गया था। उन्हें बाद में 1999 में देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। पृष्ठ संख्या इकतीस। अर्थशास्त्र के क्षेत्र के नोबेल तुल्य पुरस्कार के संबंध में महत्वपूर्ण तथ्य। अर्थशास्त्र के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार अन्य पाँचों नोबेल पुरस्कार से कुछ भिन्न है।
इसकी स्थापना अल्फ्रेड नोबेल ने अपनी वसीयत के द्वारा नहीं की थी। अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में ये पुरस्कार बाद में स्वीडन के केंद्रीय बैंक स्वेरिक्स रिक्स बैंक द्वारा उन्नीस सौ अड़सठ में स्थापित किया गया था। इसकी पुरस्कार राशि व चयन प्रक्रिया अन्य पाँचों नोबेल पुरस्कार के समान ही है। इसका वितरण भी अन्य नोबेल पुरस्कारों की तरह प्रतिवर्ष 10 दिसंबर को अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि पर स्वीडन में स्टॉकहोम में किया जाता है। शांति का नोबेल पुरस्कार 10 दिसंबर को ही नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में दिया जाता है। ये पुरस्कार सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनहत्तर में नीदरलैंड्स के जाने टिम्बर्जन तथा नॉर्वे के रेगनर फ्रिश्क को संयुक्त रूप से प्रदान किया गया था। इस पुरस्कार का औपचारिक नाम the Sveriges Riksbank Prize in Economic Sciences in Memory of Alfred Nobel है। नोबेल मेमोरियल की ये पुरस्कार राशि अन्य नोबेल पुरस्कारों के समान ही रहती है, जो इस वर्ष 2023 में 11 मिलियन स्वीडन क्रोनर है तथा इसका वितरण भी प्रतिवर्ष 10 दिसंबर अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि पर स्टॉकहोम में किया जाता है। इस पुरस्कार हेतु विजेता का चयन भी Royal Swedish Academy of Sciences द्वारा ही किया जाता है। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में उन्नीस सौ उनहत्तर से शुरू हुआ नोबेल तुल्य ये पुरस्कार अब तक 55 बार कुल तिरानवे अर्थशास्त्रियों को दिया जा चुका है। 26 बार ये अकेले ही किसी एक अर्थशास्त्री को, 20 बार दो दो अर्थशास्त्रियों को संयुक्त रूप से तथा 9 बार ये तीन तीन अर्थशास्त्रियों को संयुक्त रूप से दिया गया है। सबसे कम उम्र में अर्थशास्त्र के क्षेत्र का नोबेल भारतीय मूल के अमरीकी अर्थशास्त्री अभिजीत बनर्जी की अमरीकी पत्नी ईस्टर डुफ्लो को मिला है। 2019 में उन्हें 46 वर्ष की उम्र में अपने पति अभिजीत बनर्जी के साथ संयुक्त रूप से ये पुरस्कार दिया गया था। वो अर्थशास्त्र के क्षेत्र का नोबेल तुल्य पुरस्कार पाने वाली दूसरी महिला थीं। 2023 में अमेरिका में अर्थशास्त्री क्लाउडिया गोल्डिन ये पुरस्कार पाने वाली तीसरी महिला हैं। 2007 में 90 वर्ष की आयु से ये पुरस्कार पाने वाले लियोनिल हर्विज इस पुरस्कार के सबसे उम्रदराज विजेता रहे हैं। अर्थशास्त्र का नोबेल जीतने वाली पहली महिला अमेरिका की इलिनर ओस्ट्रम थीं। उन्हें 2009 में ये सम्मान अमेरिकी अर्थशास्त्री ओलिवर विलियमसन के साथ संयुक्त रूप से दिया गया था। उन्नीस सौ उनहत्तर में नॉर्वे के रैगनर फ्रिश्क के साथ संयुक्त रूप से अर्थशास्त्र के क्षेत्र का ये पहला पुरस्कार पाने वाले नीदरलैंड्स के जाने टिम्बर्जन के भाई निकोलस टिम्बर्जन को बाद में 1973 में चिकित्सा के क्षेत्र का नोबेल दिया गया था।
1974 में अर्थशास्त्र का नोबेल तुल्य पुरस्कार पाने वाले गुन्नार मिर्डल, स्वीडन की पत्नी अल्वा मिर्डल को बाद में 1982 में शांति का नोबेल प्राप्त हुआ था। भारतीय मूल के अभिजीत बनर्जी व उनकी पत्नी ईस्टर डुफ्लो अर्थशास्त्र के क्षेत्र का नोबेल तुल्य पुरस्कार पाने वाले पति पत्नी की एकमात्र जोड़ी हैं। इन्हें ये पुरस्कार अमेरिका के माइकल क्रेमर के साथ संयुक्त रूप से 2019 में दिया गया था। भारत के प्रोफेसर अमर्त्य सेन को अर्थशास्त्र के क्षेत्र का ये पुरस्कार उन्नीस सौ अट्ठानवे में दिया गया था। उन्हें बाद में 1999 में देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। पृष्ठ संख्या इकतीस। नोबेल पुरस्कारों से संबंधित कुछ अन्य सामान्य तथ्य। नोबेल पुरस्कारों की शुरुआत 1901 में हुई थी। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। 1901 से लेकर अब तक ऐसे 621 पुरस्कार कुल नौ सौ उनबे व्यक्तियों या संस्थाओं को दिए जा चुके हैं। विभिन्न क्षेत्रों में ये पुरस्कार पाने वालों की संख्या निम्नलिखित है। एक तालिका के द्वारा इन्हें प्रदर्शित किया गया है। तालिका के छह कॉलम हैं। पहले कॉलम का शीर्षक है क्षेत्र, दूसरे कॉलम का शीर्षक है पुरस्कारों की संख्या, तीसरे कॉलम का शीर्षक है पुरस्कार विजेताओं की संख्या, चौथे कॉलम का शीर्षक है एकल विजेता, पाँचवें कॉलम का शीर्षक है दो दो संयुक्त विजेता व छठे कॉलम का शीर्षक है तीन तीन संयुक्त विजेता। तालिका इस प्रकार है। क्षेत्र भौतिक विज्ञान पुरस्कारों की संख्या 117, पुरस्कार विजेताओं की संख्या 225, एकल विजेता सैतालीस, दो दो संयुक्त विजेता बत्तीस, तीन तीन संयुक्त विजेता अड़तीस। क्षेत्र रसायन विज्ञान पुरस्कारों की संख्या 115, पुरस्कार विजेताओं की संख्या एक सौ चौरानवे, एकल विजेता तिरसठ, दो दो संयुक्त विजेता 25, तीन तीन संयुक्त विजेता 27। क्षेत्र चिकित्सा पुरस्कारों की संख्या 114, पुरस्कार विजेताओं की संख्या 227, एकल विजेता 40, दो दो संयुक्त विजेता 35, तीन तीन संयुक्त विजेता उनचालीस। क्षेत्र साहित्य पुरस्कारों की संख्या 116, पुरस्कार विजेताओं की संख्या 120, एकल विजेता 112, दो दो संयुक्त विजेता चार, तीन तीन संयुक्त विजेता डैश। क्षेत्र शांति पुरस्कारों की संख्या 104, पुरस्कार विजेताओं की संख्या 111 प्लस तीस, एकल विजेता 70, दो दो संयुक्त विजेता इकतीस, तीन तीन संयुक्त विजेता तीन।
क्षेत्र अर्थशास्त्र पुरस्कारों की संख्या पचपन, पुरस्कार विजेताओं की संख्या तिरानवे, एकल विजेता छब्बीस, दो दो संयुक्त विजेता बीस, तीन तीन संयुक्त विजेता नौ। क्षेत्र योग पुरस्कारों की संख्या 621, पुरस्कार विजेताओं की संख्या 1000, एकल विजेता तीन सौ अट्ठावन, दो दो संयुक्त विजेता एक सौ सैंतालीस, तीन तीन संयुक्त विजेता 116। तालिका समाप्त। इन वर्षों में नोबेल पुरस्कार नहीं दिए गए। भौतिक विज्ञान 1916, 1931, 1934, 1940, 1941, 1942। रसायन विज्ञान 1916, 1917, 1919, 1924, 1933, 1940, 1941, 1942। चिकित्सा 1915, 1916, 1917, 1918, 1921, 1925, 1940, 1941, 1942। साहित्य 1914, 1918, 1935, 1940, 1941, 1942, 1943। शांति 1914, 1915, 1916, 1918, 1923, 1924, 1928, 1932, उन्नीस सौ उनचालीस, उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ इकतालीस, उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ तैतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ बहत्तर। भारत के केवल पाँच नागरिकों को ही नोबेल पुरस्कार से अब तक सम्मानित किया गया है। इनमें बाल अधिकारों के लिए संघर्षरत रहे कैलाश सत्यार्थी व समाजसेवी मदर टेरेसा को शांति के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार मिला था। कैलाश सत्यार्थी को 2014 में तथा मदर टेरेसा को उन्नीस सौ उनासी में ये पुरस्कार मिला था। नोबेल पुरस्कार जीतने वाले अन्य तीन भारतीय रविंद्रनाथ टैगोर 1913 में साहित्य के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार, सीवी रमन 1930 में भौतिकी के क्षेत्र का पुरस्कार व प्रोफेसर अमर्त्य सेन उन्नीस सौ अट्ठानवे में अर्थशास्त्र के क्षेत्र का पुरस्कार हैं। इनके अतिरिक्त भारतीय मूल के हरगोविंद खुराना को 1968 में चिकित्सा के क्षेत्र का, एस चंद्रशेखर को उन्नीस सौ तिरासी में भौतिकी के क्षेत्र का, वेंकट रमन रामकृष्णन को 2009 में रसायन विज्ञान के क्षेत्र का तथा अभिजीत बनर्जी को 2019 में अर्थशास्त्र के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार मिला था। किंतु ये चारों पुरस्कार की घोषणा से पूर्व ही अमरीकी नागरिकता ग्रहण कर चुके थे।
भारतीय मूल के ही वी एस नायपॉल को 2001 में साहित्य के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार मिला था, किंतु वो ट्रिनिडाड एवं टोबैगो में जन्मे ब्रिटिश नागरिक हैं। नोबेल पुरस्कार पाने वाले भारतीय या भारतीय मूल के व्यक्ति। रविंद्रनाथ टैगोर 1913 साहित्य, सीवी रमन 1930 भौतिकी, हरगोबिंद खुराना उन्नीस सौ अड़सठ चिकित्सा, मदर टेरेसा उन्नीस सौ उनासी शांति, एस चंद्रशेखर उन्नीस सौ तिरासी भौतिकी, अमर्त्य सेन उन्नीस सौ अट्ठानवे अर्थशास्त्र, वी एस नायपॉल 2001 साहित्य, वेंकट रमन रामकृष्णन 2009 रसायन विज्ञान, कैलाश सत्यार्थी 2014 शांति, अभिजीत बनर्जी 2019 अर्थशास्त्र, हरगोविंद खुराना, एस चंद्रशेखर, वेंकट रमन रामकृष्णन व अभिजीत बनर्जी पुरस्कार की घोषणा से पूर्व ही अमरीकी नागरिकता ग्रहण कर चुके थे, जबकि वी एस नायपॉल ट्रिनिडाड एवं टोबैगो में जन्मे ब्रिटिश नागरिक थे। उनके पूर्वज भारत से त्रिनिडाड जा बसे थे। पृष्ठ संख्या बत्तीस।